टॉपिक का नाम है the billion dollar day when nothing happened. Arab dollar का दिन और उस दिन कुछ हुआ ही नहीं। सन 2000 का टाइम चल रहा है और अमेरिका में कुछ बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज बहुत चुपचाप चुपके चुपके एक बहुत बड़ी रेस में काम कर रही हैं, रेस के लिए दौड़ रही हैं। उस रेस का गोल क्या था? हम जैसे लोग हैं, हमको बोला जाता है सर्च करने वाले लोग। इंटरनेट पे सर्च करने वालों को कनेक्ट कर दिया जाए टारगेट ऐड से कि जो आदमी कुछ देख रहा है, मान लीजिए मैं फिल्म देख रहा हूँ, किसी फिल्म का गाना देख रहा हूँ, तो उसी टाइप का ऐड मुझे दिखाई दिया जाए। इसको प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश की जा रही है। ये एसोटेरिक टारगेट था। एसोटेरिक टारगेट मतलब जैसे हम लोग का Rimpy स्कैन चल रहा है, इसका टारगेट हम लोग का आज ये है कि भाई पचास हज़ार रुपये एक लाख रुपये पर डे का हो। लेकिन मान लीजिए मैं आप लोगों से कहूँ नहीं यार हम लोगों को ना एक करोड़ रुपये पर, पर डे कमाना है, तो आप कहेंगे सर ये पागलपन है। ऐसे ही पागलपन वाला टारगेट था, एकदम एसोटेरिक मतलब बहुत ज़्यादा पागलपन का। और इससे क्या होने वाला था, एक मल्टी बिलियन डॉलर का दरवाज़ा खुलने वाला था, मार्केट खुलने वाला था इसकी वजह से। अब तक ये सारा पैसा किसको मिलता था? टीवी वालों को। मुझे याद है इलाहाबाद मुंबई में हमारा मकान है, वडाला में फ्लैट है, उसकी अड़तीस हज़ार रुपये किराया मिलता था हम लोगों को एक फ़्लैट का महीने का। ऊपर वाले फ्लैट में स्टार टीवी कंपनी में एक बंदा काम करता है जो ऐड को ही खरीदता बेचता था। उसको पूछा ये तीस सेकंड का ऐड जो चलता है उसका कितना पैसा लगता है? उसने कहा तीस से पैंतीस लाख रुपए एक महीने का, जो स्टार टीवी में, जी टीवी में ऐड चलते हैं। अब उतना नहीं कीमत रह गया। अब ज़्यादातर पैसा वहाँ से कहाँ आ गया? ये जीमेल में, यूट्यूब वगैरह में। तो इसी की वजह से हुआ है क्योंकि ये दरवाज़ा खुलने वाला। लेकिन सवाल ये था कि इस रेस में कौन सी कंपनी जीतेगी, और ज़्यादातर लोग यही मान के चल रहे थे जो कंपनी इस रेस में जीतेगी वो है ओवरचर। इसको खोला किसने है? बिल ग्रॉस नाम के एक आदमी ने। और इस कंपनी में बहुत फंड हुआ है, मतलब कम से कम 100, 200, 500, शायद हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा पैसा फंडिंग इकट्ठी है। और बड़े-बड़े लोग, अच्छे-अच्छे सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स को नौकरी पर रखा गया है। सबसे जीनियस माइंड यहीं पर काम करते हैं, तो यही उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएगा। और इसलिए भी क्योंकि ये ग्रॉस जो आदमी है, इंटरनेट पर जो एडवर्टाइजिंग का काम सबसे शुरुआत में किया गया था, आप लोगों को नहीं याद होगा, शुरू शुरू में इतना गंदा ऐड आता था, कुछ भी चालू करो चमक रहा है बगल बगल में। आज भी बहुत से नीचे से ऐड निकलना शुरू हो जाते हैं। वो शुरुआत इन लोगों ने किया था, बिल ग्रॉस ने। इंटरनेट पे पहली चीज़ खोजी गई थी, आज तक इससे पहले कभी कोई नहीं कर पाया था, और वो था पे पर क्लिक। आज जो हम लोग यूट्यूब पर जो पैसा कोई क्लिक करता है तभी पैसा कटता है। मान लीजिए मैं चार हज़ार रुपये का एक ऐड चला दूँ यूट्यूब पे, मैंने चलाया था एक बार, तो अगर उस ऐड पर कोई आदमी कहीं क्लिक करता है तभी मेरा पैसा कटता है।
तो ये चीज़ सबसे पहली बार बिल ग्रॉस ने खोजी थी। इसके साथ साथ बिल ग्रॉस ने एक वो चीज़ की थी जो अभी तक अमर सिंह नहीं कर पाए हैं। अमर सिंह जी ने अभी तक अपनी कंपनी को आईपीओ ले नहीं जा पाए हैं। पिछली बार जब आए थे तो मैंने कहा था, सर, आप लोग आईपीओ ले जाएँ। आईपीओ मतलब शेयर मार्केट में शेयर बिकना। तो वो भी ये कर चुका था। इसकी कंपनी एक अरब डॉलर की इवैल्यूएशन की आईपीओ खुल चुकी थी और ये अच्छी बहुत प्रॉफिट कमा रही थी। सौ, दो सौ, पाँच सौ करोड़ से भी ज़्यादा साल का प्रॉफिट कमा रही है कंपनी। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो ओवरचर एक तरफ है और बाकी उसके कंपटीशन में ढेर सारी छोटी छोटी कंपनीज हैं, लेकिन वो किसी काम की नहीं है, वो इस रेस में है नहीं, मान के चलिए यही जीतेगी। घोड़े और गधे के बीच में रेस ऐसी समझ के चलिए, ये मैच नहीं है उन लोगों का कुछ। द पूरी मार्केट ने ओवरचर कंपनी के ऊपर पैसे लगा रखे थे। ये तो ऐसे ही है जैसे आपके सामने एक बच्चा रखा जाए और एक एमबीए लड़का रखा जाए और दोनों में कंपटीशन हो कोई टाइप की, पढ़ाई लिखाई की या किसी खेल कूद की, तो आप जानते हैं छोटा बच्चा तो जीतेगा नहीं। ऐसे ही था सीन। क्यों? क्योंकि ओवरचर के पास तीन चीज़ें थी, इंटेलिजेंस था, ब्रेन था, एक्सपीरियंस था और पैसे रुपए थे, रिसोर्स थे। लेकिन ओवरचर जीती नहीं। कौन जीता? और इस रेस की जीतने वाली कौन सी कंपनी थी? बहुत छोटी सी और बहुत नई कंपनी थी, उसका नाम था गूगल नाम की एक छोटी सी कंपनी थी। अब बड़ी हो गई है, उस समय कोई जानता नहीं था उसको। और इससे भी ज़्यादा बड़ी चीज़, को, कोई कंपनी कब बहुत प्रॉफिटेबल होना शुरू हो जाती है लोगों को पता नहीं चलता, लेकिन इस कंडीशन में आप वो पिन पॉइंट कर सकते हैं कि उसी दिन से ये रेस बदल गया। आप वो डेट पिन पॉइंट कर सकते हैं। 24 मई 2002 में, 24 मई को 2002 में गूगल का जो फाउंडर था, यंग लड़का हम लोगों की तरह था, हमसे मतलब आप लोगों की तरह, मैं तो बूढ़ा हो गया हूँ, एक छोटा सा नोट लिखा और जिस जितना बड़ा हमारा घर है उतना ही बड़ा उसका ऑफिस था और एक फ्रिज था। उस फ्रिज पर एक छोटा सा नोट, तीन अक्षर लिखे थे उस पर और चिपका दिया था। इसी चीज़ से ये पूरी गूगल कंपनी बनी है, इतनी बड़ी। क्या लिखा था पता है आपको, याद है?
वही प्रॉब्लम लिख दी थी नाम।
तीन वर्ड लिखे थे, दीज एड्स सक। इसको हिंदी में अगर बोलें, बेकार है, एड बेकार है। सक मतलब दिमाग खराब हो गया है। उसने कहा कि इंटरनेट पर जब कोई ऐड देखता है तो दिमाग खराब हो जाता है, इसका कोई कुछ करे तो ठीक हो। लिख करके चिपका दिया फ्रिज पर। पुराने तरीके से इस तरह से प्रॉब्लम नहीं दी जाती थी। कैसे काम दिया जाता था? ऑफिशियल मेल करके, तुम्हारा टारगेट ये है, तुम्हारा काम ये है, तुम ये करो, ऐसे दिया जाता था। ऐसे थोड़ी दिया जाता है, कागज़ पे नोट लिख दिया और फ्रिज पे चिपका दिया। अब कौन उस काम को करेगा, किसका काम है ये? तो ये तरीका नहीं था किसी को काम देने का। लेकिन भाई जो पेज है, लैरी पेज नाम था, वो कोई आम बिजनेसमैन थोड़ी था, वो भी अलग टाइप का बिजनेसमैन था। सबसे पहली बात तो उसको देखो तो लगता नहीं बहुत बड़ा बिजनेसमैन। लैरी पेज नाम है आज की डॉट नेट में, वो दुनिया के जो सबसे अमीर 20 लोग होंगे उसमें से एक आदमी ये है, गूगल कंपनी का मालिक है। आप उससे मिलेंगे उन उन दिनों में तो बोलता भी बहुत तेज़ तेज़ था, बड़ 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 करके बोलता था, पतला दुबला सा था, यंग सा, देखने से लगता नहीं बिल्कुल बिजनेसमैन। और उस आदमी की सबसे बड़ी रणनीति क्या थी बिजनेस में जीतने की? उसको रणनीति क्या बोलेंगे? खाली बहस करना, एक अच्छे आइडिया को ला करके अपनी टीम के साथ खूब बहस करना, इसको और अच्छा कैसे करें, और अच्छा कैसे करें, यही उसकी रणनीति थी। ये भी कोई रणनीति तो थोड़ी है, तो कुछ है ही नहीं अगर देखा जाए तो। उस ज़माने में गूगल में काम करने का मतलब आपको बहुत बहस करनी पड़ेगी, चाहे कोई प्रोडक्ट बनाए, आपके पास कोई आइडिया है, आप कोई प्रोडक्ट बनाना चाहते हैं या कोई स्ट्रैटेजी लाना चाहते हैं, तो इतनी आसानी से नहीं हो जाएगा। आपने कहा सर एमआरआई लगाएंगे, आपने कहा सर सेल काउंटर लगाएंगे, हमने कहा लगा लीजिए। अगर गूगल कंपनी हो तो बहुत बहस करनी पड़ेगी, एक के बाद एक, और जब तक सबको लगे ना कि हाँ ये बहुत अच्छा काम है, तब तक उसमें पैसा टाइम नहीं लगाया जाता था। ये था कंपनी का सीन उस ज़माने में, बहुत बहस करना पड़ता था। और ऐसा केवल ऊपर के लोग नहीं, कंपनी में ये था कि कोई भी बंदा किसी भी इश्यू पर अगर उसको लगता है कि ये गलत है तो कंपनी के सीईओ के साथ चैलेंज कर सकता है, सर ये चीज़ ऐसा गलत है, इसको होना ही नहीं चाहिए। जिसकी वजह से मुझे लगता है जब ये ज्वाइन कर रहे थे यहाँ, तभी बोल रहे थे कि हम वहाँ सीटी लेकर गए और वहाँ पर सीटी क्यों नहीं हुआ, कोई कोई वहाँ बात ही नहीं। ये फाइट कर रहे थे कि हमारा सीटी होना चाहिए, लेकिन वहाँ पर कोई सुनने वाला नहीं था। ऐसी ही ढेर सारी चीज़ें हुई जिसकी वजह से आप वहाँ से छोड़ के गए। लेकिन गूगल में ऐसा नहीं था। गूगल में था अगर कोई चीज़ किसी की गलत लगती है तो आप बहस कर करके, लड़ाई कर करके अपना उनको प्रूव कर दो कि हाँ आप बात सही कह रहे हैं, वो गलत है, तो उस चीज़ को काम कर दिया जाए। वो यहाँ था, इसलिए कंपनी बड़ी हुई। उस दिन के बारे में बात करते हैं जिस दिन किचन पे नोट लगाया गया। क्या लगाया था नोट? ये जो प्रचार चल रहा है, ये ऐसे मान के चलिए अपने यहाँ कोई चीज़ है जो बहुत बेकार काम चल रहा है अभी, कोई चीज़, हाँ एड, हाँ, या तो मैं बोल दूँ यार ये कोई चीज़ अब यहाँ बहुत गड़बड़ है, उसको ठीक करो।
ऐड आ जाता है किसी कुछ देखने लगो वीडियो तो ऐड आ जाता है उस पर।
अपने यहाँ मान लीजिए सिटिंग स्पेस अच्छी नहीं है, या कोई बड़ी चीज़ हम कहें यार दिलीप जी इसको ठीक करिए, बहुत ख़राब है, इसको ठीक करिए, या किसी कोई भी आदमी ठीक कर दे, ऐसे उसने एक नोट बना के लिख दिया था कि ऐड कोई ठीक कर दो इंटरनेट पर तो मैं बहुत बड़ी चीज़ है, उसका हम बहुत धन्यवाद बोलेंगे। एक तरफ है ओवरचर जो अरबों अरबों डॉलर कंपनी है, और एक तरफ गूगल है जिसमें मुश्किल से पच्चीस तीस लोग काम करते हैं। ये बहुत अच्छे से चल नहीं रहा था कॉम्पिटिशन, गूगल कहीं पर कॉम्पिटिशन में था। आज यूट्यूब मुझे हर महीने करीब चालीस से पचास हज़ार देता है हर महीने, इसी की वजह से, एड वर्ड की वजह से। और मुझे तो बहुत कम देता है, बहुत से लोगों को दो दो तीन तीन चार चार पाँच पाँच करोड़ रुपए देता है। एक कंपनी है टी सीरीज़, किसकी है पता है? हम्म टी सीरीज़ रिलायंस की है, रिलायंस खरीद खरीद चुके हैं, गुलशन कुमार की थी, सबसे ज़्यादा सब्सक्राइबर उसी के हैं। टी सीरीज़ को यूट्यूब कितना पैसा देता है पता है? कोई अंदाज़ा? Hundred one fifty million subscriber पे कितने पैसे मिलते होंगे? कम से कम महीने का सौ करोड़ रुपए, इसी एडवर्ड की वजह से। जब वो देता है तो कमाता भी होगा। अच्छा, लेकिन अभी वो प्रॉब्लम अभी देना शुरू नहीं किया है, अभी खाली वो बना रहे हैं एडवर्ड जिसके ज़रिए लोग देंगे। प्रॉब्लम क्या थी पता है उस समय? मान लीजिए आपने इंटरनेट पर सर्च टाइप किया Kawasaki H one B motorcycle, क्या टाइप किया? Kawasaki H one B motorcycle, तो आपको कौन से ऐड दिखाई दी जाएंगे? H one B visa.
अमेरिका में अगर आप जाते हैं तो उसका वीज़ा, जो इंडियन जाते हैं, कोई बाहर का आदमी जाता है, जो वीज़ा मिलता है उसको एच वन बी वीज़ा बोलते हैं। आपको दिखाना चाहिए था क्या? बाइक, और दिखा रहे हैं क्या? वीज़ा के बारे में कुछ दिखा। ये गलत था एकदम। कोर्सेज हैं इस समय स्पिरिचुअल कोर्सेज में जनों का बेसिक एडवांस कोर्स है, ऑनलाइन कोर्स है, अपने घर बैठे करेंगे, आपकी स्पीड से, आपकी कन्वीनियंस से होता है। बिजनेस में डब्ल्यू बी एक्स है, जिसमें कि गूगल, अमेजॉन, नेटफ्लिक्स जैसी ढेर सारी कंपनीज़ का सब जिस्ट निकाल करके हमको आपको सिखाते हैं, कैसे कंपनी स्ट्रैटेजी बनाती हैं, कैसे फंडिंग लेती हैं, वगैरह वगैरह। इसके बाद आता है बी डी एम, जिसमें कि मैं आपको सारी डिसीजन मेकिंग के सीक्रेट्स, उसके ट्रिक्स, उसकी प्रिंसिपल्स जो पिछले सौ सालों में खोजा गया है वो बताऊंगा, और इसी में पैसे की साइकोलॉजी भी बताऊंगा, जिसमें आपको पर्सनल फाइनेंस को ठीक करना सिखाया जाएगा। पेरेंटिंग के लिए एस पी पी टी है, ब्रह्मचर्य के लिए एस पी एम टी है और रिलेशनशिप के लिए लिमिटलेस है। ध्यान रखिएगा, इस नंबर पे व्हाट्सएप करके सारे कोर्सेज़ के डिस्काउंट पूछ सकते हैं और ज्वाइन कर सकते हैं।